प्रिविएस येर कोश्चन डिसकसन की सीरीज में आप सभी का स्वागत है आज हम डिसकस करने वाले ससी CGL 2016 टायर वन के 29 अगस का सेकेंड सिफ्ट ये पेपर डिसकस कर रहे हैं और यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ इंगलिस सेक्षन डिसकस करते हैं आप लोगों ने रिक्वे तो CHSL सारा का सारा इस सीरीज में पेपर डिसकस किया जाएगा मैं कोशिस कर रहा हूँ कि एक पेपर रोज आपके साथ डिसकस कर सकूँ एक बार आपने प्रिविएस येर पूरा कम्प्लीट कर लिया तो 80-85% आपके एक्जाम का जो कंटेंट होता वो प्रिपेर हो जाता है क्योंकि 85% कंटेंट रिपीट होते हैं बहुत सारे इसमेंट ऐसा बोला है कि 2017 में कुछ नया ट्रेंड आया था कुछ नया कोश्चन आया था ब्रेक हुआ था तो मैं आप लोगों को बता दू कि 29 अगस का 3rd सिफ्ट लेने के बाद 2017 का कुछ पेपर डिसकस करके और मैं दिखाऊंगा कि 85% कंटेंट जो है रिपीटेड है सिर्फ 10 से 15% कंटेंट ऐसा होता है जो नया आता है बस यह जो आपका कोचिंग मंडी है वो आपको भ्रमित करता इस चीज को लेके ताकि उनकी कोचिंग की जो मंडी है वो चल सके तो इस भ्रम को मैं अगले कुछ वीडियोज में तोड़ने की कोशिस करूगा ताकि आप लोग राइट पाथ पे चल सके डेविएट ना हो क्योंकि मार्केट में इतनी सारी चीजे हैं जो आपको हमेशा पाथ से बटकाती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कसन इसकी PDF टेलिग्राम चैनल पर प यूज वाले जो वर्ड है इसका उसी का जो है आपको बेस्ट एक्सकर करके बताना है मैं अभी बताता हूं जैसे रिवाइल रिवाइल का क्या मतलब होता है गाली देना और इसका जो कॉमन यूज वाले वर्ड होता है यह यहां पर थर्ड आप्शन में दिया है अब आप रिवील का क्या मतलब होता है उगल देना कुछ आपके अंदर है कुछ इंफॉर्मेशन तो वह उगल देना रिवील कर देना अब नेक्स्ट कोश्चन देखेंगे 77 77 में क्या होगा आप सिनोनिम तूश लिए 77 में आपको क्या अपोजिट बताना होगा बोले तो एंटोनिम इसको आंडर का मतलब होता है खर्च करना जैसे आपके पैसा वर्चा है तो वह बहुत ज्यादा खर्च कर रहे हो तो खर्च करना बहुत ज्यादा खर्च करना बहुत ज्यादा खर्च करना अब आपको option देखना होगा spend मतलब क्या होता है खर्च करना होता है ठीक है तो यह इसका तो synonym से हो गया reduce कम करना होता है कम करना कोई चीज कम करना होता जैसे ज़्यादा है उसको कम करना होगा मतलब पैसा बगरा खर्च करना नहीं जैसे यह इतना बड़ा है इसको reduce करके छोटा पाट में कर दो तो slander एक अलग सा word हो गया, ठीक है, और यह आपके squander में नहीं आएगा, अब fourth skim आपका word है, skim का जो मतलब होता है, वो होता है कि कम use करना किसी चीज का, चाहे वो time हो, चाहे वो आपका पैसा हो, कोई भी चीज ऐसा हो, मतलब time, पैसा वगरा, जिसको आप कम use कर रहे हो, तो बोलते हैं, उसको skim, तो skim इसका क्या हो जाएगा, opposite हो जाएगा, इसको under आप खर्च कर रहे है, skim आप कम खर्च कर रहे हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे time हो, next question देखते है, 78, 78 में आपको बताना क्या है, spelling, sanctuaries की spelling आपको बतानी है, इसका मतलब होता है अभ्यारड, और sanctuaries की spelling जो है, वो आपके fourth part में सही दिया रखा है, s-a-n, c-t-u-a-r-i-e-s, ध्यान रखिएगा कि t-u होता है, t-e-n, sanctuaries, ठीक है, और t से पहले c लगा रहता है, यहाँ पर यही गड़बड किया, एक में t-u तो दिया है, c पहले नहीं लगा है, यहाँ पर c और u दोनों करना है कि कौन से part में है, a, b, c, and d आपका no error रहता है, he had already sent me message that his arrival was scheduled for Thursday, he had already sent me a message, आप a part को ध्यान से देखिए, he had already sent me, sent me message, message, उसने क्या बढ़ा message, अब message के पहले देख रहा हूँ, यहाँ पर एक article missing है, कि he had already sent me a message, that his arrival was scheduled for Thursday, उसने मुझे पहले से ही एक message भेज रखा है, कि वो उसका जो arrival है, Thursday को scheduled है, तो यहाँ पर आपका article a missing है, यह जब हम article अभी हमने कर नहीं रखा है, जब article अभी करेंगे हम, तो वहाँ पे चीज़े सिखेंगे, कहां कहां पर article लगाते हैं, कहां कहां पर article नहीं लगाते हैं, डीटेल में, लेकिन यहाँ पर एक general sense में समझे, he had already sent me a message, that his arrival was scheduled for Thursday, तो यहाँ पर एक पार्ट में रहर है, question number 80, science and technology, science and technology and dear fallouts do not complete human culture, science and technology and dear fallouts, यहाँ पर गड़बड़ी है, dear नहीं होगा, उनको यह पता होगा, कि हम यहाँ पर क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि science and technology के लिए हम dear इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्या इस्तेमाल करेंगे, it's, बात करें हम question number 81, देखो एक तो यह चीज है, parallelism का question आता है, अकसर करके, तो parallelism एक आपकी अलग topic है, और दूसरा चीज, आप इसको general sense में भी समझ सकते हैं, तो यहाँ पर जो flap है, उसमें क्या आना चाहिए, क्योंकि the angry bird का मतलब क्या हो रहा है, कि एक क्रोधित पक्छी, सिर्फ यहाँ पर एक की बात कर रहा है, कि the angry bird, कोई bird है, वो the जब लगाते हैं, तो हम किसी को particularize कर रहे होते हैं, मतलब particular किसी bird की बात कर रहे हैं, जो क्रोध बहुत सारी बर्ड हो सकती है, लेकिन the angry bird की बात कर रहे हैं, तो दा का इस्तमाल हम जब particular sense में बात कर रहे होते हैं, जैसे मानलो बहुत सारा इसमें birds है, बहुत सारी birds से ऊट रहे है, या कुछ भी हो रही है, तो यहाँ पर अगर हम किसी एक की बात कर रहे हो तो हम लगाते the angry bird, यही bird क्या है, the angry bird मतलब particular एक की बात कर रहे है, birds, flap, तो इसका क्या हो गया, singular आपका जो है, singular subject हो गया, तो यहाँ पर क्या आना चीए, flaps, और एक चीज़ और होती है कि parallelism में आप पढ़ोगे, यहाँ पर जैसे flaps इस्तेमाल है, यहाँ पर flies इस्तेमाल है, यहाँ पर returns, तो यह एक सूर में अगर पढ़ते वक्त आपके आए, जैसे कि as form इस्तेमाल है, subject as form, ing इस्तेमाल है, तो इस तरीके से parallelism में एक नई चीज़ चल के सीखेंगे हम भी हम, इसके बाद जैसे हमारा grammar का class खतम हो रहा है, तो उसमें कुछ chapters के बाद parallelism वगरा भी हम start करेंगे, ब the clock has, the clock has a rundown for want of winding, run short, run past, run up, अब देखो यह हमारा क्या है यह, freezel verb, तो यह freezel verb है, यह हम सीख रहे हैं अभी, अभी हम यहां तक पहुचे नहीं है, तो run down का मतलब क्या होता है, आपको यह पता होना चीज़, run down का मतलब होना चीज़, run down का मतलब होता है, मंद होना, run short का मत चीज़ की कमी पढ़ रही हो, कमी पढ़ना, run past का मतलब क्या होता है, पीछे चलना, और run up का क्या मतलब होता है, जमा करना, जमा करना, इसके कई सारे यूजो जोते सेंस होते हैं, अब यहां पर रिखो, the clock has, sorry, the clock has for want of winding, clock क्या होई, घड़ी जो है धीमी परती है, अगर उ जाती है, तो यहां पर मंद पढ़ना का option आएगा, तो option क्या होगा, one होगा, run down इस्तमाल करेंगे, यहां पर, कि जब हम चाबी नहीं बढ़ते हैं, तो घड़ी हमारी क्या होती है, धीमे पढ़ जाती है, question number 83, few people know that flowers use texture to different kind of insects, यहां पर आपको एक जनरल से इसमें पता होना जो flowers है, वो texture का इस्तेमाल करती है, क्या करने के लिए, insect को attract करने के लिए, ठीक है, एक तो यहां पर दो option आप ले सकते हो, जैसे attract and distract, तो आपको जनरल चीजे थोड़ी से पता होनी चीए, कि texture का इस्तेमाल किसलिए किया जाता, यह थोड़ा आपका by logic apart हो गया, तो यहां प abandoned, sorry, they abandoned their comrades, the wolves, by, between, on, among, अब यह चीजे मैं आपको पता चुका हूँ, abandoned का मतलब आपको पता होना चीए, abandoned का मतलब होता है छोड़ देना, छोड़ देना, बादित कर देना, कई सारे सेंस में इस्तेमाल होता है, तो वो अपने comrades, comrades का मतलब क्या होता है, साथी, यह उल्फ के बीच में, तो यहाँ पर दो से ज़्यादा की बात हो रही, तो हम इस्तेमाल करेंगे क्या, among, अब देख रहे हैं, paper किस तरीके से आता है, और मैं क्या पढ़ा रहूं आपको, ज़्यादतर चीजे हैं, जो है, मेरी जितनी classes complete हो गई है, तीन-चार questions तो आपको हर set में direct to direct मिल जा रहा है, तो अभी classes ही कितनी हुई है, 8, 9, अभी एक बर classes तो होने दीजी, आपको इस सारी चीजे बिल्कुल direct to direct मिलेगी, सिर्फ 2 या 3 questions ऐसा पंगा पढ़ेगा आपका 25 में से, जो आपको थोड़ा सा brain इस्तमाल करना पढ़ेगा, otherwise classes से वो आपको direct मिल for keeps, keeps का मतलब होता है हमेशा के लिए, keep मतलब हमेशा के लिए रख लो, गया दिया लेकि नर्फार कई खिलो, जो जल्दी अक्षर करके कोई चल निकल पाता है और इसको students गचे का यूज करो जल्दी पढ़ता नहीं है, for keeps का मतलब हो गया for ever, ठीक है, question number 86 है, pale into insignificance, इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ less important हो रही है, तो इसका पहला option दिया है, seemed less important, ठीक है, next है with one voice, with one voice का मतलब होता है, एक आवाज में, मतलब unanimously, option number 3 इसका सही होगा, यह सब idioms है, आपके direct meaning पता होनी चाहिए, अब ही हम जब idioms कर रहे हैं, उसमें सारे के सारे वापस से हम करेंगे, out of the four alternative, 88 है question है, choose the one which can be substituted for the given word sentence and click button corresponding to it, यहां पर आपको क्या बताना है, आप one word substitution, drug which causes people to sleep easily, मतलब एक ऐसे drug, जो जो है आदमी को नीद दिलाता हो, किसी को नीद ना आ रही हो, तो उसको अगर वो drug देत हो, तो नीद आ जाए, तो वो बताना है आपको drug को क्या बोलते है, पहला option है poppy, poppy का मतलब होता है posta, ठीक है, sporific, यही वो drug है, sporific जो है, एक ऐसी drug होती है, जो sleep दिलाने के काम आती है, इस्तमाल की जाती है, तो इसका option क्या जाएगा, sporific, beguile, beguile का भी मतलब आप जान ल पनडिता हो, जैसा आद्मी जिसके पास बहुत जादा knowledge हो, दिखावाँ कर रहा हूँ, पंडिता हूँ, इसको जैसे बोलते है, पिडान का मतलब होता है, पंडिता हूँ, जो psych करे, कि मेरे बहुत knowledge हो, पंडित लोग नहीं आते हैं, कि मेरे पास knowledge हो, knowledge हो to pedant पीडान तो उ इसी ब्रांच बतानी है, जो concerned हो किससे study of principle of beauty, जिसमें अध्यान कर रहे हो आप किसकी सौंदर है के principles की, especially in art, अब इसका जो मतलब होता है, वो होता है ये जो ब्रांच होती है, वो होती है aesthetics, क्या होती है, aesthetics, जो philosophy की एक ब्रांच होती है, जो principle beauty और art वगरा के विशाय में study करती है, artistic, artistic का मतलब तो आप लोग को पता होगा कि कलात्मक होता है, अगर हिंदी में बात करें तो, artist, artistic, ethics, ethics जानते हो न, moral behavior को हम बोलते हैं, metaphysics, metaphysics, metaphysics पता है क्या होता है, metaphysics एक ऐसी ब्रांच होती है, जिसमें हम जैसे कोई component अगर हो, कोई component हो, तो वो किस component से बना है, इस तरीके कि हम theory postulate कर रहे हो, theory बता रहे हो, कि ये चीज बता है, इसको अगर हिंदी में बात करें, metaphysics को बोलते है, तत्व मिमानसा, इसकी सुद्ध हिंदी होती है, तत्व मिमानसा, कि हम इसमें theory बता रहे होते हैं, कि अच्छे ये चीज है, यहां से इसकी उत्पत्ती हुई होगी, इस इस particle से बना होगा, तो हम उसके, कहां से उसकी origin हुई है, कि skin particle से बना है, इस तरीके की principle, इस तरीके क की बातचित कर रहे होते हैं, थिऊरी दे रहे होते हैं हम या पे, Metaphysics में, Question No.90, The Study of Skin, Skin की Study को क्या बोलते हैं, Study देखो अभी हमने Logi वाला जो है word पढ़ा नहीं है, क्या, Logi Root Word पढ़ा नहीं है, अभी हम One Word Substitution में Root Words कर रहे हैं, तो Logi एक Root Word होता है, जिसका मतलब होता Study, अब आपको लॉजी का मतलब study, अब आपको ढूड़ना क्या skin, skin derm, या फिर derma बोलते हैं इसकुन को, तो आपको derma logi या dermatology ऐसी तरह का कोई word मिले तो होता है, तो यहाँ पर सबसे पहले में लिखा है dermatology, तो logi देखके यहाँ पर इसे मार देंगे, क्योंकि logi कई सारे में हो तो confused होते हैं, यहाँ पर logi है, oncology, oncology का मतलब क्या होता है, tumor, जो tumors नहीं होती है, tumors की अधियन को बोलते है, oncology, अब यहाँ पर दो और word है, dermatoglyphics और एक word है stratigraphy, अब क्या होता है, dermatoglyphics का मतलब मैं एक चीज आपको बता दूगी होता है, जैसे आपका हाथ नहीं होता, तो चीजों की जो study होती है, उसको dermatoglyphics बोलते है, तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर finger की study करते है, हाथ में study करते है, और इसके shape की, हाथ का shape अगरा कैसा है, तो वो उस ब्रांच को बोलते है, dermatoglyphics, और stratigraphy क्या होता है, stratigraphy होता है, जो है, एक strat, starter होता है, starter मतलब होता अस्तर, तो जब हम अस्तर की अध्यान करते हैं, जैसे आर्गलाजिस नहीं होते हैं, वो क्या करते हैं, कि कई सारे अस्तर बने होते हैं, तो उन अस्तर की जो है, जो अर्थ हमारा है, कई सारे अस्तर से बना होता है, तो उनका अध्यान करते हैं, तो stratigraphy उन अस्तर का अध्यान होता है जैसे कि rocks हो गया, उसके कई सारे आस्तर बने हुए हैं, तो उनका जो अध्यान होता, वो statigraphy के अंदर आता है, अब बात करते है 91 की, 91 में क्या करना है, कि आपका एक underline part दिया हुआ है, underline part को correct करना है, सबसे पहला है, see has that, 91 है, see has that rear character, the ability to listen to people, she has that rear character, the ability to listen to people, अब जो rear character इस पे underline है, और आपको correct करना है, कि इसकी जगह कोई और suitable word है, जो यहाँ पे डाल के हम इसको sentence को और improve कर सकते हैं, तो rear year, she has that rear year, rear character यह use होता है, आप लोग को पता ही होगा, अब rear year तो आपने लोग को उन्हें सुना नहीं होगा, अब rear character बोलते हैं, आप इन चीज में confused होगे, तो मैं बता दू, rear character stick नहीं, रेयर करेक्टर बोलते हैं, रेयर सेंस, रेयर सेंस हम ऐसे जल, मतलब जनरल बोलते हैं, ठीक है, तो इस इसाप से जो है रेयर करेक्टर फिट वर्ड है, और यहाँ पर क्या है, no improvement जाएगा, she has that rare करेक्टर, तो यहाँ पर option नमबर फोर जाएगा, इसको common sense से समझ सकते हैं, अभी जैसे हमारा grammar का पूरा portion हुआ नहीं है, तो आगे classes में जब चलेंगे, तो हम इस चीज़ों के भी से हमें और detail में पढ़ेंगे, तो वहाँ पर इसके basic अभारिकी पर भी अध्यान करेंगे, question number 92, both of them, both of them have not apologized yet, अब यार 92 question, अगर मैं बात करूँ जैसे कुछ student है, अंकीत, राकेश, रे, मुझे लगता है कि आप लोग इस question को बहुत आसानी से कर लोगे, क्योंकि मैं यह rule आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ, कि both of them have not, both of them, जब हम both का use करते हैं, तो not नहीं use होता है, तब हम क्या करते हैं, neither of them, क्या use करते हैं, neither of them, और neither के साथ हम क्या लगाते हैं, singular verb, neither of them has, तो option number A इसका सही होगा, तो यह हम चलके आगे अभी पढ़ेंगे, और जो student बिल्कुल पूराने वाले student है, उनको याद होगा, यह rules मैंने सीधा-सीधा बताया था कि exam में सीधा-सी पूछा जाता है, तो देख रहे हैं, कि rules सीधा-सीधा पूछा जा रहा है, next question है, 93, the greater the demand higher the price, जो executive का chapter पढ़े होगे, student, उनको भी यह सीधे-सीधे पता होगा कि क्या होता है, the greater the demand, the higher the price, ऐसे होता है, the greater the demand, the higher the price, आर्टिकल पहले के साथ यूच की हो, इसमें क्या होता न इंक्रीज हो रही है, तो आर्टिकल दा यूज किये, तो इसके साथ भी हम यह फॉर्मिट इस्तेमाल करते हैं, the greater the demand, the higher the price, तो option no.3 होगा, question no.8, sorry, 94, his appointment as coach is yet another feeder in his wing, आपको याद होगा, feeder in his wing होता है, या feeder in his cap, hat, क्या होता है, अभी मैंने थोड़े दिन पहले ही, अगर आ इंडियम वाली classes देखियोगी, तो मैंने बता होगा, feeder in his cap होता है, feeder in his cap होता है, इसका मतलब होता है additional success, तो feeder in his cap सही phrase है, अब देख रहो किस तरीके से पूछा जाता है, question पूछा जा रहा है, preposition chart पे, question पूछा जा रहा है, phrasal verb पे, question पूछा जा रहा है, idiom पे, idiom direct भी द problem है, in his hat में crop problem है, तो इस तरीके से question put up किये जाते है, question number 95 है, the majority of rain-fed Indian rivers either dry up or become trickle after the monsoon, question को ध्यान से समझेगा, यहां पे जो underline part था, वो है trickle के नीचे underline part बनाये गया है, कि आपको trickle के साथ इस्तमाल करना है, the trickle, a trickle and trickle, सबसे पहले तो इसकी meaning समझे, the majority of the rain-fed Indian rivers, जो ज dried up या सूख गई है, और become trickle, after the monsoon, monsoon के बाद, तो यहां पे आपको यह देखना है, सबसे पहले पर trickle का मतलब समझे, trickle का मतलब होता है, जैसे अगर छोटी नदी हो, बहुत छोटी सी नदी हो, जो गर्मी होगर हम सूख जाती है, तो उसमें जो flow हो रहा होता है, वर्ब क की तरह अगर हम trickle का इस्तेमाल करते हो, तो उस flow को बोलते हैं trickle, और अगर noun की तरह इस्तेमाल करें, तो उस छोटी सी नदी को ही trickle बोल देते हैं, तो यहां पर क्या करना है, कि आपको article लगाना है, यहां पर इस्तेमाल होगा noun, either dried up, या तो सूख गई है, या तो become trickle, वो short में समझिए, कि अब आप यहां पर उस particular छोटी form को particularized sense में इस्तेमाल करने की कोशिस कर रहे हो, कि या तो वो सूख गई है, या तो उस particular छोटी सी नदी में बदल गई है, तो इसके लिए article दा का इस्तेमाल करते हैं, जो हम किसी को particular sense में इस्तेमाल करना होता है, तो यहां पर हम यह बताने की कोशिस कर रहे हैं, the majority of rain-fed Indian rivers either dried up or become the trickle, मतलब यहां particular sense में बात कर रहे हैं, या तो वो सूख गई है, या तो वो छोटे टुकडे में बदल गई है नदी के, यह जो है the trickle का मतलब हो गया, वो नदी का छोटा टुकडा, after the monsoon, ध्यान रखिएगा trickle आप लगाते हैं, तो पूरा का पूरा कर रहे होते हैं, क्या बतार stiff, पूरा का पूरा स्लप बतार रहे होते हैं, तो जब हम दा trickle लिखें, तो drug trickle का मतलब हम उन सारी की बात कर रहे हैं, जो छोटी है तो कह clever acknowledged becomes all over非 rain flowers, बदल गया मतलब, इसब को दो जादा तर क्या हूई है, ट्रिकल में convert हो गई है तो जब इसके पहले हम दा लगा रहे हैं तो एक इसको इस तरीके समझ रहे हो कि हम particular उस छोटी सी टुकड़े की बात कर रहे हैं और दूसी चीज है कि जब हम ट्रिकल के पहले दा लगाएंगे ज़िए चोटी नदी का टुकड़ा है तो उन सारी की सार मैं और डिटेल में आपको समझाओंगा बात करें question number 96 की अब यह 96 जो है आपका passage है आज का passage discuss करने से पहले मैं पिछले passage के आपको जवाब दे दूँ पिछले passage में 5 question आया था जिसके मैंने जवाब अभी तक नहीं दिया हुआ है 91 का जो option था वो था first वाला 92 का जो option था वो वो था आपका second वाला और 94 का जो option था वो था आपका fourth वाला और 95 का जो option था second वाला 93rd 94th और 95th डारेक्ट आपके सीधे सीधे दिख रहे थे इसमें दो question ऐसे थे जो थोड़ा सा tricky थोड़ा सा sense based पे था एक तो 91 में साथ पूछा गया था कि playing down the threat playing down the threat का मतलब होता है refusing to acknowledge इसक कि जो भी नेता वगरा लोग होते हैं वो जब उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है तो जब भीमारी वगरा हम लोग news paper वगरा बोलते नहीं है अरे यहां पर इतना हो गया इतना हो गया तो अक्सर कि कि नेता होग अधिकारी लोग मना कर रहे होते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है तो उस पैसेज की हिसाब से सेंस इसका यही निकल ला था और 92 में दिया हुआ था बैलूंड बैलूंड में किसी में गुबारा में हवा जैसे भर दिया जाता है तो वो बहुत बड़ा हो जाता है इसके 3rd option में एक option दिया हुआ था कि जो है increase tremendously की जरू से जादा बढ़ गया तो 92 का 3rd option होगा 93 का 2, 4 और 5 तो 93, 94, 95 के सीधे-सीधे उसमें keyword दिये थे इसलिए मैं ज्यादा discuss नहीं कर रहा हूं उसको आज का पैसेश करते हैं यह थोड़ा सा जो है difficult सा है समझने के लिए लेकिन अगर जैसे मैं बता रहा हूं कि type 1 पैसेश पूछा जाता है तो इसमें सिर्फ आप keyword पकड़ेंगे तो option आपको मिल जाएगा चलिए पहरे एक बार पैसेश पकड़ लेते हैं पढ़ लेते हैं it is nothing short of revolution in how we eat and it is getting closer very day अब जैसे यहाँ पर देखें ना कि it is nothing short of revolution यह revolution से कम नहीं है how we eat हम कैसे खाते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ यह पैसेश कहीं ना कहीं खाने पर related है it is getting closer very day every day sorry yes a lot of people are opposite opposite मतलब fat फिर देख रहे हैं खाना फैट मोटापे इनी सब चीजों से बेस दिये पूरा का पूरा पूरा पैसेश होगा पहली लाइन पढ़के यह समझ में आ जाता है कि पैसेश किस चीज पर बेस्त है and yes the definition of healthy eating seems to change all the time जो healthy eating की definition है वो हमेसाँ change हो रही है पहले paragraph से आपको यह पता चल ग match our genes and our taste buds creating the perfect diet for each of us a diet that will fight disease अब इसका Hindi मतलब समझने को बजाए यह समझ लीजे कि scientist एक research कर रहे है कि कुछ match करा जाए ना match करा जाए इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं increase longevity boost physical and mental performance and taste greater to food as food scientist Jay Bruce German says the foods we like the most will be the most healthy for us यहाँ पर पैराग्राफ अगरा थोड़ा से चेंज हो गया है यह पैराग्राफ जिस तरीके से चेंज है उसमें है नहीं ऐसा है आपको थोड़ा सा मैच कराना पड़ेगा थोड़ा मेहनत करना पड़ सकता है तो यह ऐसे करके आगे देखते हैं is that going to be is that going to be great day or what all this will come to pass come to pass का मतलब मैं बता दो इसका मतलब होता happen thanks to genomics the science that maps and describes अब यहाँ genomics दिया है और इसका बताया मतलब कि the science क्या है science that maps and describes the individual genetic code यहाँ पर genomics की definition भी दिये है कि thanks to genomics the science that maps and describes an individual genetic code in the future personalized DNA chips will allow us to access our own inherited predisposition for certain diseases अब यहाँ पर future की भी बात कर दिया है then adjust our diets accordingly so if you are at risk for heart disease you would not just go on a generic low-fat diet you will eat foods with अब यहाँ पर heart disease की भी बात कर दिया है थोड़ी सी बस इतना ही थोड़ा थोड़ा sense लेना होता है just the right amount and type of fat that best for you you will even be able to track your metabolism day to day to determine what food you should eat at any given time for any given activity अब इसको पढ़के कुछ-कुछ words के तो आपके जो कमजोर student है मतलब कुछ word के ही मतलब जहन के अंदर आते हैं तो बस उनी के मतलब समझी है अभी मैं सिखाता हूं कि कैसे question के जवाब देते हैं अगर आपको मतलब ना पता हो तो भी since people differ in their genetics and metabolism one diet would not fit all says German German अभी उपर देख रहे थे एक जगह लिखा था German Bruce says या Bruce German says और यहां पर says German एक अलग तरीके कीवर्ड आया as complex as all this sounds it could turn out to be relatively simple अब यहां तक आपका passage होगा आप question पूछ रहा है what are scientists doing अब याद होगा जैसे पहला paragraph खतम हुआ था दूसरे में यही बात किया जा रहा था कि scientist research वगरा कुछ कर रहा है अब option पढ़िए जैसे मैंने पढ़ रखा है तो मुझे थोड़ा सा पता है कि क्या होगा अब देखो racing एक word आया था racing in labs and research बात की गई थी ना कि scientist क्या कर रहा है lab में research और race कर रहा है देखो option first में आपको दिया हुआ है sentence around the world यह पूरा exact line दिया हुआ था अब दूसरा चीज़े इसमें देख लीजे asking us to start dieting creating the perfect diet for us try and make us dollar अब एक बार पैसेज में आप घुम जाएगा गुम के देख लीजेगा कि इसके अलामा क्या इन चीजों को भी दिया हुआ है तो आप पाएंगे कि type 1 पैसे कि हमेशा वो type 1 ही आएगा टियर 2 में चलेंगे तो type 2 पे भी discuss करेंगे वहां पे भी practice करेंगे अच्छे से कि type 2 कैसे पकड़ते हैं 97 वाट जे ब्रूस जर्मन से देखो एक जगह लिखा था जर्मन से एक जगह लिखा था जे ब्रूस जर्मन से तो आपको keyword कहां के लिए जा यहां देखो ऊपर j bruce German says है j bruce German says the food we like the most will be the most healthy for you for you नहीं for us यह है और आपको option देखना है कहीं नहीं लिखा होगा the food we like is not healthy for us ऐसा कुछ नहीं लिखा है the food we like is the healthiest one for us the most healthy food should be liked by us the option second और यही जर्मन Bruce ने कहा था ठीक है वाटी जीणो मिक्स अब मैंने एक जगह वही पर रो यह दिया हुआ था उसमें ठीक है तो यह आपका सही हो गया देख रहे हैं कि कितना पैसेज आसान होता है अब यहां पर आपको जाना पड़ेगा देखना पड़ेगा कि कहीं पर ऐसी बात की गई थी कि जो कॉमन डाइट है क्यों फिट नहीं होती है तो आप जैसे ही जाएंगे पैसेज के अंदर ठीक है मैं दुवारे उपर नहीं जा रहा हूँ आप इसको पैसेज में एक बार पॉज करके रोक लीजिएगा मैं आपको सिधा-सिधा जो है यहां पर आपको बताता हूँ कि कौन सा ओप्शन दिया हुआ था यह दिया हुआ था एक पैसेज में जाओगे तो आपको सिधे-सीधे यह मिल जाएगा बात करें कोश्चन नमबर हंड्रेट की वाट विल बी पॉसिबल इन फ्यूचर तो एक कीवर्ड ता फ्यूचर को लेके क्या है एक कीवर्ड आप देखोगे तो फ्यूचर की बात की गई थी जहां पर मैंने आपको बताया था कि देखो यहां पर फ्यूचर की बात की गई है तो जैसे उसके आगे वाली लाइन पढ़ोगे तो आप्शन ए आपको सीधे-सीधे मिल जाएगा क्या मिलेगा ऑप्शन ने तो आप देख रहे हैं कि जो आपका पैसेज होता है टाइप वन होता है मैं बार बार कह रहा हूँ कि परिशान मत हो यह गा टाइप वन होता है सिर्फ आपको क्या करना है कीवर्ड पकड़ना है अगर टाइप टू टाइप ट्री टाइप से निकाल सकते हैं, तो यह रहा test paper, आज का अगले इस series में अगला test paper लेंगे और आपको हम यह दिखाते रहेंगे कि कैसे कैसे चीजों को solve करते हैं, और paper से हो के उजरिये paper miss मत कीजिए, कुछ student paper miss कर रहा है, उनको लगता है कि अरे easy paper या फिर paper है, इतना सारा paper क्यों लगाए, जो grammar पढ़ रहे हो, जो वो पढ़ रहे हैं, और जो यह आपका, है, यह आपका practice session है, क्योंकि जो आप पढ़ रहे हैं, उसको apply कैसे करना है, और question exam में पूछा कैसे जाता है, यह आपको paper ही बताता है, और उसी के according आपको यह पता चल रही होती, कि आपकी preparation कैसी चल रही है, आपको confidence level बढ़ता है, जब आपको यह question आते हैं, तो सबसे important होती है confidence level, अभी मैं कुछ 11 दिन बाद या 2 दिन बाद आपको एक video थोड़ा सा short form में बना के दूँगा पांच साथ मिनट की, जिससे आप यह चीज़ समझ सके कि आकरी 10 या 15 दिन या 20 दिन, 30 दिन में जो pressure create होता है, उस pressure को आप neutralize कैसे करें, वो बहुत important होता है, क्योंकि आदे से जादा student की preparation बहुत अच्छी होती है, लेकिन pressure के मारे उनके marks कम सकम 20-25 के आसपस reduce हो जाते हैं, 10 तो कम से कम में reduce हो जाते हैं, 150 को स्कूर करना तो 160 स्कूर करता है, तो pressure avoid करना बहुत important होता है, तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए thank you, bye bye.